Welcome back to my channel viewers. इस वीडियो में हम लोग आगे चैप्टर करेंगे। जो कोई भी ये वीडियो नया देख रहा है तो हम लोग EVS कर रहे थे, जिसमें हम लोगों ने चैप्टर 11 तक कर लिया था। क्लास फोर्थ की बुक लगा रहे हैं, CTET की प्रिपरेशन EVS primarylevel की कर रहे थे, जिसमें हम लोग चैप्टर 11 तक कर चुके हैं। इस वीडियो में हम लोग चैप्टर 12, 13, 14 यानी कि तीन चैप्टर इस वीडियो में हम लोग कवर करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं चैप्टर 12। मैं उन सभी जो चैप्टर 11 तक हमने वीडियो अपलोड की हैं उन सभी के लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, नहीं तो मैं पूरी प्लेलिस्ट की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी, ताकि जिनको भी पढ़ना है तो वो ईजिली डिस्क्रिप्शन बॉक्स से प्लेलिस्ट पे जा सकें। तो चलिए देखते हैं कि चैप्टर 12 में क्या-क्या इंपॉर्टेंट है CTET के एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। चैप्टर 12 में कैसे कैसे बदले घर, यानी कि एक चेतन दास है जो कि स्टोरी सुना रहे हैं। जब वो नौ साल के नौ साल के थे तब से वो लेकर उन्होंने आज तक कितने कितने घर को किस तरह बदलते हुए देखा है, यानी कि पहले किस तरह घर बना करते थे, पहले ये गोबर से पोताई होती थी मिट्टी मिलाकर, अब सीमेंट पेंट इस तरह से होने लगा, मार्बल्स। तो वो बता रहे हैं कि किस तरह से वो पहले जहाँ रहते थे अब कहाँ रहने लगे और किस तरह से उनकी जनरेशन आगे बढ़ी और उनके बेटों ने किस तरह से घर बनाए, उन्होंने किस तरह से घर बनाए, उनके बाबा किस तरह से घर बनाते थे। तो इस सब के बारे में इसमें बताया गया।
पहले वो कहाँ रहते थे, जो भी इस चैप्टर में नाम उन्होंने दिए हैं कि पहले वो यहाँ रहते थे यानी कि गाज़ी खान में रहते थे, वो कहाँ पड़ता है। तो आपको यही सब याद रखना है कि उन्होंने क्या-क्या यहाँ पे इस चैप्टर में मेन मेन चीज़ें दी हैं जो कि एग्ज़ाम में उठाई जाती हैं CTET के एग्ज़ाम में। तो चलिए देखते हैं। मैं हूँ चेतन दास। सालों पहले मैं तुम्हारे जैसे छोटे-छोटे बच्चों को पढ़ाता था। आजकल अपने बीते हुए दिनों के बारे में लिखता हूँ। आज मैं तुम्हें अपने बारे में बताता हूँ। इसमें जो इम्पोर्टेंट पॉइंट है बस मैं वही बता रही हूँ। इसमें लिखा है उस समय हम डेरा गाज़ी खान में रहते थे, यानी कि जब वो 9 साल के थे तब वो कहाँ रहते थे, गाज़ी खान में रहते थे, जो कि अब पाकिस्तान में पड़ता है। यानी कि जब वो रहते थे तब वो इंडिया पाकिस्तान बटा हुआ नहीं, नहीं था, इसलिए पहले वो गाज़ी खान में रहते थे, जो अब बट बंटवारा होने के बाद जो कि अब पाकिस्तान का हिस्सा हो चुका है। तो आपको ये याद रखना है कि गाज़ी खान कहाँ है, गाज़ी खान पाकिस्तान में है। उसके बाद यहाँ पे लिखा हुआ है अध्यापक के लिए, इस पाठ को शुरू करने से पहले बच्चों को अंग्रेज़ों से भारत की आज़ादी और देश में बंटवारे के इतिहास के बारे में बताया जा सकता है। यानी कि क्लास फोर्थ की ये बुक है, क्लास फोर्थ में इतनी इतिहास नहीं पढ़ाई जाती है, इसलिए सबसे पहले आप बच्चों को आप बता सकते हैं कि अंग्रेज़ों से भारत की आज़ादी किस तरह हुई, देश में बंटवारे का इतिहास मतलब क्या रहा, किस तरह से बंटवारा हुआ, इसके बारे में बताएं। नक्शे में भारत और पाकिस्तान दिखाएं, यानी कि मैप में आप दिखाएं कि भारत किधर है, पाकिस्तान किधर पड़ता है, इस तरह से। उसके बाद यहाँ पे दिखाया गया है कि उसके बाद जब उनका घर बदला, अब वो सोहना गांव में रहने लगे, जो कि सोहना गांव कहाँ पड़ता है, हरियाणा में पड़ता है। तो आपको ये याद रखना है कि सोहना गांव हरियाणा में पड़ता है।
उसके बाद यहाँ पे बताया गया है मेन मेन पॉइंट। ये पैरा बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इसमें लिखा है, हम आसपास के घरों से गोबर ले आए, अम्मा ने उसे मिट्टी में मिलाया और ज़मीन पर लिपाई की, बिल्कुल वैसे ही जैसे वे पुराने घर में करती थी। अम्मा कहती थी इससे मिट्टी में कीड़ा नहीं लगता, यानी कि मिट्टी में गोबर मिलाने से कीड़ा नहीं लगता। पहले पहले जो घरों घर बनते थे तो उसमें मिट्टी में गोबर मिला के लिपाई की जाती थी ताकि कीड़े मकोड़े ना आए। तो आपको याद रखना है कि मिट्टी में गोबर मिलाने से कीड़ा नहीं लगता। देन उसके बाद यहाँ पे इम्पॉर्टेंट पॉइंट दिया हुआ है कि लकड़ी को दीमक से बचाने के लिए नीम और कीकर की लकड़ियाँ अगर डाल दी जाएँ तो लकड़ी में दीमक नहीं लगता है। लकड़ी को दीमक ना लग जाए इसके लिए नीम और कीकर की लकड़ियाँ इस फ्रेम पर बिछा दी। तो आपको जो जो मेन मेन पॉइंट याद रखने हैं वो कुछ इस तरह से हैं। उसके बाद यहाँ पे दिया हुआ है अध्यापक के लिए सोना गांव हरियाणा में है, तो ये बात बता चुकी हूँ, सोना गांव हरियाणा में है। बच्चों को नक्शे में हरियाणा ढूंढने को कहें, उनका ध्यान इस ओर दिलाया जा सकता है कि सोना गांव के अधिकतर घर बना बनाने में आसपास आसानी से मिलने वाली चीज़ें इस्तेमाल हुई थी। आसपास मिलने वाली इन चीज़ों और उनके इस्तेमाल पर कक्षा में चर्चा करें। उसके बाद यहाँ बताया गया है जब उनकी शादी हुई चेतन दास की, तब कुछ लोग तो खेतों में जाते थे टॉयलेट के लिए, लेकिन कुछ लोग लोगों ने टॉयलेट बनवा ली थी। तो चेतन दास बताते हैं कि टॉयलेट की सफाई और मलमूत्र उठाने के लिए बस्ती से लोग आते थे, यानी कि जो टॉयलेट की सफाई है उसके लिए बस्ती से लोग आते थे, वो खुद नहीं करते थे। इस तरह से एक यहाँ पे पॉइंट दिया हुआ है। उसके बाद यहाँ पे दिया हुआ है अध्यापक के लिए बच्चों से पूछा जा सकता है कि वे दूसरों से टॉयलेट साफ करवाने के बारे में क्या सोचते हैं, क्या वे ऐसे किसी जगह के बारे में जानते हैं जहां आज भी ऐसा होता है। उसके बाद यहाँ पे जो मेन पॉइंट है वो ये है कि जब उनके जो छोटा बेटा था मोन्टू, जब उसकी नौकरी लगी तब वो दिल्ली, नौकरी दिल्ली में लगी, तो वो दिल्ली में जाके बस गया। तो यहाँ पे आपको ये याद रखना है कि सोना से जब दिल्ली जाते हैं तो उस वक्त रास्ते में एक गुड़गांव शहर पड़ता है जो कि जिसका नाम अब गुरुग्राम हो गया है। तो आपको याद रखना है कि गुरुग्राम गुड़गांव को ही कहते हैं, जो कि दिल्ली, जब सोहना से आप दिल्ली जाएंगे तो रास्ते में पड़ता है। तो आपको ये पॉइंट याद रखना है। उसके बाद यहाँ पे एक पॉइंट दिया हुआ है इम्पॉर्टेंट अध्यापक के लिए, तुम्हारे स्कूल के आसपास यदि कोई इमारत या मकान बन रहा हो तो वहाँ बच्चों को ले जाया जा सकता है, यानी कि जब आप उस जगह पे ले जाएंगे तो बच्चे देखेंगे कि किस तरह से मकान बनता है, क्या-क्या ज़रूरत होती है। तो इस तरह से एक्टिविटी है अध्यापक के लिए।
यहाँ पे एक और दिया है अध्यापक के लिए, अगर हो सके तो जहाँ इमारत बन रही है वहाँ बच्चों को ले जाएं या वहाँ काम कर रहे कुछ लोगों को अपने स्कूल में बुलाएं, उनके काम और औज़ारों के बारे में उनसे बातचीत करें। इस तरह से कुछ इस चैप्टर में तीन चार पॉइंट थे जो कि एग्ज़ाम में आ सकते थे। उसके बाद हम लोग नेक्स्ट नेक्स्ट चैप्टर पर जाते हैं, थर्टीन। चैप्टर जो थर्टीन है वो है पहाड़ों से समुद्र तक, यानी कि पहाड़ों से लेकर समुद्र तक किस तरह से पहाड़ों से नदियाँ निकलती हैं, वो गुजरते हुए शहरों में आती हैं किस तरह से। तो इसमें बेसिकली यही सब बताया गया है जो कि इम्पोर्टेंट नहीं है चैप्टर इतना एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, इसलिए हम लोग इस चैप्टर को स्किप कर रहे हैं। हम हम लोग चैप्टर फोर्टीन में चलते हैं। जो फोर्टीन है वो है बसवा का खेत। इसमें आपको दो तीन चीज़ें ही याद रखनी है, जैसे कि यहाँ पे लिखा है कर्नाटक के बेलवनिका गांव में रहता हूँ, यानी कि बसवा एक नाम है जो कि कर्नाटक के बेलवनिका गांव में रहता है। तो आपको ये याद रखना है कि जो बेलवनिका गांव है वो कहाँ पड़ता है, वो कर्नाटक में पड़ता है। मेरे अप्पा किसान हैं, जुलाई का महीना है, हर बार की तरह इस बार भी अप्पा प्याज की फसल उगाने की तैयारी में है, यानी कि अप, यानी कि जो प्याज की फसल उगाने का समय होता है वो क्या होता है, वो जुलाई का महीना होता है। तो आपको ये याद रखना है, इससे क्वेश्चन उठ सकते हैं कि प्याज की फसल उगाने का जो टाइम होता है वो क्या होता है, वो जुलाई का महीना होता है। उसके बाद इस चैप्टर में से यहाँ पे लिखा हुआ है अध्यापक के लिए, इस पाठ में प्याज की फसल का एक उदाहरण मात्र लिया है। अपने इलाके की या आसपास की किसी एक फसल को उगाने की उगाने में किए गए कार्यों पर भी चर्चा करवाई जा सकती है। बच्चों से नक्शे में कर्नाटक देखने को कहें, तो आप मैप में बच्चों को कर्नाटक किधर पड़ता है उसको देखने के लिए कहें। उसके बाद यहाँ पे जो मेन पॉइंट है वो ये है, कुछ पौधे बिना बोए अपने आप ही उग जाते हैं, वह ही, वो ही होते हैं खरपतवार। यानी कि आपने देखा होगा जब कभी मिट्टी में अपने आप ही छोटे-मोटे पौधे उगे होते हैं, जिनको हम लोग क्या बोलते हैं, खरपतवार। जब भी कहीं कोई फसल की जाती है तो उन पौधों को निकाल निकाल देना चाहिए, ताकि जो भी खाद डालते हैं तो उसका न्यूट्रिएंट सारा वो पौधे ही ले लेते हैं। इसलिए पहले खेती करने से पहले हम लोग जो जो छोटे-छोटे पौधे निकले होते हैं, जिनको बिना बो जो बिना बोए ही उग जाते हैं, तो उनको पहले निकाल निकालते हैं, उनको ही खरपतवार बोलते हैं, जो बिना बोए उगते हैं। तो यहाँ पे आप चित्र में देख सकते हैं किस तरह से पहले बोने से पहले यहाँ पे निकाल लें उन पौधों को, ताकि जो भी न्यूट्रिएंट्स डालें, जो भी खाद डालें तो उनका फ़ायदा उसी फसल को हो जो उगाई हो। इस तरह से इस चैप्टर में भी इतने ही इम्पोर्टेंट पॉइंट थे। इसके आगे चैप्टर जो है उसको अगली वीडियो में करेंगे। अगर ये वीडियो अच्छी लगी हो, आपके लिए हेल्पफुल रही हो, तो प्लीज़ इसे लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और शेयर करना ना भूलें।